Hi dear student, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने इस चैनल Sunshine Education Classes पर। और आज के इस वीडियो में मैं उन स्टूडेंट्स के बारे में बात करने वाला हूं जो ये नहीं जानते हैं कि class 12th के भौतिक विज्ञान सब्जेक्ट में कौन से पोर्शन को सम्मिलित किया गया, कौन से पोर्शन को हटा दिया गया, यानी 70% पोर्शन को सम्मिलित किया गया है और 30% syllabus को क्या कर दिया गया, हटा दिया गया है। तो 30% syllabus में कौन-कौन से टॉपिक्स को हटाया दिया गया उन्हीं को हम वन बाय वन आज डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये टॉपिक क्या करना है हमको बहुत ही अच्छी तरीके से समझना चाहिए, क्योंकि जब हम एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं तो हमको ये तो जानना बहुत ही ज़रूरी होता है कि कौन से टॉपिक्स को पढ़ना है और कौन से टॉपिक्स को छोड़ देना है। आप सभी ये जानते हैं कि 100 मार्क्स का ये सब्जेक्ट है आपका, उसमें 70 नंबर आपको किस तरीके से मिलता है, लिखित तौर पे एग्जामिनेशन के तौर पे मिलता है, और 30% जो मार्क यानी 30 नंबर है वो एक्सपेरिमेंट के माध्यम से मिलता है। तो यूनिट फर्स्ट में अगर आप देखेंगे, यूनिट फर्स्ट यानी इकाई फर्स्ट, स्थिर वैद्युतिकी करके यहाँ पे एक टॉपिक है यूनिट इकाई का। स्थिर वैद्युतिकी एक समान आवेशित पतले गोली खोल के भीतर तथा बाहर वैद्युत क्षेत्र की या विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने के लिए जो गॉस के नियम, एक चैप्टर आपका गॉस का नियम यहाँ पे यूनिट फर्स्ट में आपके चार चैप्टरों को सम्मिलित कर लिए करके बना दिया गया है। तो उन चारों चैप्टर में एक आता है आपका क्या चीज़, गॉस का नियम। तो इस गॉस के नियम में एक टॉपिक ये भी आता है कि कोई एक पतले आवेशित खोल गोली को खोल हो तो इसके भीतर तथा बाहर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होता होगा, तो वहाँ पे ये प्रूव किया जाता था इससे पहले। लेकिन अब क्या करना, हमको इसको पढ़ना नहीं है क्योंकि अब ये syllabus से हट गया है। यूनिट सेकेंड में अगर आप देखेंगे तो यहाँ आपको मिलेगा कि धारा विद्युत, धारा विद्युत आपका क्या एक यूनिट सेकंड है। इस यूनिट सेकंड में आपको क्या-क्या मिल जाता है न पढ़ने के लिए, जैसे कि कार्बन प्रतिरोधकों के लिए वर्ण कोड और क्या है प्रतिरोधकों का श्रेणी अथवा पार्श्वक्रम संयोजन, जो कि ये दो टॉपिक को यहाँ यूनिट सेकंड से क्या कर दिया गया है, हटा दिया गया है। अब अगर देखेंगे यूनिट थर्ड में, तो यूनिट थर्ड में क्या-क्या चीज़ें यहाँ से हट जा रही हैं। यूनिट थर्ड आपका क्या है, इकाई थर्ड आपका क्या है, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव तथा चुंबकत्व, ये आपका यूनिट थर्ड है। तो इस यूनिट थर्ड में आपके कौन-कौन से टॉपिक्स को हटा दिया गया, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे आपका ये क्या है, चुंबकीय द्विध्रुव या क्षण चुंबक के कारण उसके अक्ष के अनुदिश तथा अक्ष के अभिलंबवत चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता एक है। दूसरा क्या है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय द्विध्रुव या क्षण चुंबक पर बल आघूर्ण चुंबकीय अवयव अनुचुंबकीय प्रतिचुंबकीय तथा लौह चुंबकीय पदार्थ उदाहरण सहित विद्युत चुंबक तथा उनकी तीव्रताओं को प्रभावित करने वाले कारक, और उसी के साथ साथ एक टॉपिक और हटाया गया है, क्या चीज़, अस्थायी चुंबक। ये आपको यूनिट थर्ड में सारे टॉपिक्स पुरानी किताबों में आपको मिल जाएंगे। अगर नई किताब की भी बात करें इस साल तो इसमें भी है, लेकिन उन सभी टॉपिक्स को क्या करना है, छोड़ देना है, इनको आपको पढ़ना नहीं है एग्जामिनेशन की तैयारी के लिए, बिल्कुल नेग्लेक्ट समझ लीजिए है।
अब आपको मिलता है क्या चीज़, यूनिट फोर। तो यूनिट फोर में आपको यहाँ पे देखेंगे कि क्या है यूनिट फोर, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण तथा प्रत्यावर्ती धाराएं या फिर धारा। इसमें क्या क्या आपको छोड़ देना पढ़ने के लिए, जैसे कि आप देख रहे होंगे शक्ति गुणांक, वाटहीन धारा, ये दो टॉपिक इसमें भी थी, तो इन दोनों टॉपिक्स को क्या कर देना है, अब छोड़ देना, आपको पढ़ना नहीं है। यूनिट फाइव यानी इकाई फाइव में आपको मिल जाएगा वैद्युत चुंबकीय तरंगे, ये एक आपका क्या है यूनिट है। उस यूनिट में आपको क्या क्या छोड़ देना है, विस्थापन धारा की आवश्यकता, ठीक है, इसमें केवल एक ही टॉपिक्स को हटाया गया है, विस्थापन धारा की आवश्यकता। तो अब इस तरीके से आपका एक बुक क्या होता है, बिल्कुल फाइनल हो जाता है, क्या क्या इसमें छोड़ा गया है तीस परसेंट के सिलेबस में। अब चलते हैं दूसरे बुक में, जो आपका क्या है पार्ट टू बुक है। उस पार्ट टू यानी खंड ख में आपको जो पहला यूनिट मिलेगा वो क्या मिलेगा, पार्ट वन का देख सकते हैं क्या है, प्रकाशिकी, ठीक है, यानी यहाँ पे ऑप्टिक्स से रिलेटेड ये पोर्शन है। इस ऑप्टिक्स में आपको मिल जाएगा क्या क्या चीज़ जो नहीं पढ़ना है, जैसे कि गोलीय दर्पण, दर्पण सूत्र, प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का प्रकीर्णन का आकाश का नीला रंग दिखाई देना, सूर्योदय व सूर्यास्त के समय आकाश में सूर्य का लाल रंग दिखाई देना, सूक्ष्मदर्शी तथा दूरदर्शी की विभेदन क्षमता क्या होती है। ये तो आपको इसमें इतना पूरा का पूरा इलेक्ट यहाँ पे लाइट से रिलेटेड ये टॉपिक था, ये भी आपको नहीं पढ़ना है। फिर आता है इसी में और भी इसकी कई सारी प्रॉपर्टीज हैं लाइट की, जैसे कि ध्रुवण हो गया, समतल ध्रुवित प्रकाश, ब्रूस्टर का नियम, समतल ध्रुवित प्रकाश तथा पोलराइडों का उपयोग, और इसी के साथ साथ आपका ये यूनिट पहला इसका क्या होगा, फाइनल हो जाता है कि जो नहीं आएगा। अब यूनिट सेकंड की अगर हम बात करें तो यूनिट सेकंड में आप देख पा रहे होंगे कि द्रव्य तथा विकिरणों की द्वैत प्रकृति, आप सभी ये जान लीजिए लाइट जो होता है ना वो ड्यूल नेचर रखता है, उसमें पार्टिकल वाला भी नेचर होता है और उसी के साथ साथ वेव वाला भी नेचर रखता है। तो उसी के साथ यहाँ पे यूनिट सेकंड में आपके लाइट से रिलेटेड ये सारी चीज़ें हैं, यहाँ पे ये तरंग से रिलेटेड बन गया है, बस इतना ही अंतर है। तो इसको भी यहाँ क्या करना है, छोड़ देना है। द्रव्य तथा विकिरणों की द्वैत प्रकृति, डेविसन तथा जर्मर प्रयोग जो है, इन सबको आपको क्या करना है, नहीं पढ़ना है। यूनिट थर्ड की अगर बात करिएगा तो यूनिट थर्ड का क्या नाम है, परमाणु तथा नाभिक। तो इसमें क्या रेडियो एक्टिविटी, अल्फा बीटा तथा गामा कण, इसके साथ साथ उनके किरणों किरणों के जो उनकी हैं उनके कुछ गुण होते हैं, उन गुणों को भी नहीं पढ़ना है। रेडियो एक्टिव क्षय नियम, बंधन ऊर्जा, प्रतिन्यूक्लियन तथा द्रव्यमान संख्या के साथ इसमें परिवर्तन क्या-क्या होता है, ये कुछ भी आपको पढ़ना नहीं है। यानी आपके लिए क्या है, बहुत ही आसान सिलेबस डिसाइड हो गया है और आसानी से आप इसको क्या कर पाएंगे, पढ़ पाएंगे, तैयार कर पाएंगे।
अब आता है यूनिट फोर। यूनिट फोर क्या है आपका? इलेक्ट्रॉनिक युक्तियाँ। आपको यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के डिवाइसेस के बारे में बात करनी होती है। तो यहाँ पे क्या है, गुणात्मक आख्या मात्र इसमें, यानी जो थोड़ा बहुत न्यूमेरिकल है उन सब चीज़ों को यहाँ पे आपको पढ़ना, लेकिन नहीं गुणात्मक आख्या मात्र यहाँ पे जैसे कि जेनर डायोड हो गया, वोल्टता नियंत्रक के रूप में जेनर डायोड, ये सभी जो बहुत ही एडवांस लेवल की सारी चीज़ें थी उनको क्या कर दिया गया है, इस बार हटा दिया गया है, आपके सिलेबस में बिल्कुल नहीं रखी गई हैं। अब आता है यहाँ पे एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड पाठ्यक्रम से हटाए गए प्रयोग, कौन-कौन से एक्सपेरिमेंट आपके सिलेबस जो हमने बताया था कि 30 नंबर आपको मिलता है एक्सपेरिमेंट में, तो उस एक्सपेरिमेंट की अगर आप बुक उठा के देखेंगे तो ये आपके 9 एक्सपेरिमेंट आपके पार्ट 1 में मिलता है, और ऐसे ही आपको 10 से लेकर 14 तक के कुछ और एक्सपेरिमेंट है वो यूनिट यानी पार्ट 2 में मिलता है। ये सभी के सभी आप वन बाय वन अपने बुक से क्या कर पाएंगे, मिला के देखिएगा। ये सभी के सभी क्या कर किए गए हैं, एक्सपेरिमेंट को हटा दिया गया है, यानी आपको ये एक्सपेरिमेंट में नहीं मिलने वाले हैं। जैसे कि क्या है, चल सूक्ष्मदर्शी द्वारा कांच के गुटके का अपवर्तनांक ज्ञात करना, समतल दर्पण तथा उत्तल लेंस द्वारा किसी द्रव का अपवर्तनांक ज्ञात करना। तीसरा है, अवतल दर्पण के प्रयोग में यू के विभिन्न मानों के लिए वी का मान ज्ञात करके अवतल दर्पण की फोकस दूरी ज्ञात करना। चौथा आपको इसी तरह मिल जाता है मीटर तथा वोल्ट मीटर द्वारा ओम के नियम का सत्यापन करना तथा तार के पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध ज्ञात करना। पांचवा इसी तरीके से है, उत्तल लेंस का उपयोग करके उत्तल दर्पण की फोकस दूरी ज्ञात करना, यूवी तथा अथवा वन अपान यू तथा वन अपान वी के बीच ग्राफ खींचकर किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना। सातवां आपका इसी तरह है, उत्तल लेंस का उपयोग करके अवतल दर्पण की फोकस दूरी ज्ञात करना। ऐसे ही सारे टॉपिक्स आपके हैं, ये सभी के सभी क्या कर दिए गए इस बार एक्सपेरिमेंट के सिलेबस से हटा दिए गए हैं। पार्ट 2 में भी आपके विस्थापन विधि से उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना, तो ये भी आपका क्या कर दिया गया, हटा दिया गया। तो इन सबको आपको क्या करना है, एक्सपेरिमेंट करना ही नहीं है, इसको छोड़ देना है, ठीक है। अब बात करनी है कि उपर्युक्त के अनुक्रम में 70% का पाठ्यक्रम जो निम्नवत हैं वो कौन-कौन से हैं। आप यहाँ देखेंगे कि नंबरों का जो पार्टीशन किया गया है, जो आपके 70% या 35% पार्ट 1 में आने वाले हैं 35 अंक, और ऐसे ही पार्ट 2 में भी आपके 35 अंक, यानी जो दो किताबें हैं आपकी, उन दो किताबों में एक किताब आपका 35 नंबर का, दूसरा किताब भी आपका 35 नंबर का होता है, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ क्या है, पहला तो हमने बताया कि यूनिट फर्स्ट आपका स्थिर विद्युत की धारा विद्युत करके, दूसरा हो जाएगा धारा का चुंबकीय प्रभाव तथा चुंबकत्व हो जाएगा। ये सभी के सभी आप देख रहे होंगे 8 नंबर पहला यूनिट है, सेकंड यूनिट आपका 7 मार्क्स का है, थर्ड यूनिट आपका 8 मार्क का है, फोर्थ यूनिट आपका भी 8 मार्क्स का है, और फिफ्थ यूनिट भी आपका कितने मार्क्स का है, 4 यूनिट मार्क्स का है। इस तरीके से टोटल कितने 35 हो जाते हैं। और ऐसे ही पार्ट 2 में भी आपके पार्ट्स मिल जाते हैं। प्रकाशिकी का 13 नंबर का आने वाला है, द्रव्य और द्वैत प्रकृति भी आपका 6 नंबर का है, और उसी के साथ साथ परमाणु तथा नाभिक भी आठ का आपका 8 नंबर का है।
इलेक्ट्रॉनिक युक्तियाँ भी आपको कितने मार्क्स की मिलने वाली हैं, आठ नंबर की मिलने वाली हैं, यानी कुल मिला जुला करके ये भी थर्टी फाइव मार्क होने वाला है। तो इस तरीके से ये क्या हो जाता है, पैंतीस पैंतीस आपका सत्तर हो जाता है, प्लस तीस नंबर आपका क्या एक्सपेरिमेंट का मिला जुला के हंड्रेड परसेंट मार्क्स आपके कंप्लीट हो जाते हैं। अब आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि यूनिट फर्स्ट में स्थिर वैद्युतिकी जो है उसमें कौन-कौन से टॉपिक्स को पढ़ना है, देख रहे होंगे इतना सारा टॉपिक्स आपको क्या करना है, पढ़ना है। और इसी तरीके से यूनिट सेकेंड में धारा विद्युत है, उतना सारा टॉपिक्स इसमें भी आपको क्या करना है, पढ़ना है, आपके ये सिलेबस में है इस बार भी। यूनिट थर्ड में धार विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव तथा चुंबकत्व, ये भी आपको क्या करना है, पढ़ लेना है, तैयार कर लेना है। जितने भी टॉपिक्स इसमें दिए गए हैं ये सभी आपके सिलेबस में हैं। वैद्युत चुंबकीय प्रेरण तथा प्रत्यावर्ती धारा, ये भी आपका क्या है, सिलेबस में है, इसको भी तैयार कर लेना है, ठीक है। तो जितने भी पोर्शन आप यानी आपको देख रहे हैं यहाँ पार्ट टू का भी है प्रकाशिकी, इसमें भी सारे के सारे टॉपिक्स इसको आपको क्या करना है, तैयार करना है। और ऐसे ही यूनिट सेकेंड में भी आपके क्या है, द्रव्य तथा विकिरणों की द्वैत प्रकृति, इतना सारा टॉपिक्स आपको पढ़ना है। यूनिट थर्ड में ये भी आपको मिल जाएगा परमाणु तथा नाभिक, इसको भी आपको क्या करना है, तैयार कर लेना है। इलेक्ट्रॉनिक्स युक्तियाँ गुणात्मक आख्या मात्र इसमें है केवल, तो इसको भी आपको क्या करना है, तैयार कर लेना है। इस तरीके से आपका ये हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाता है कि कौन से टॉपिक्स आपके सिलेबस में हैं और कौन से टॉपिक्स आपके सिलेबस में नहीं हैं। अब दोस्तों कहना है इतना अंत में बस इतना कि अगर आपको ये वीडियो मेरा पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। मिलते हैं इसी प्रकार के कुछ और वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, बाय बाय।